नमस्कार, स्वागत आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि जो हमारे देश के दूसरे प्रधानमंत्री रहे लाल बहादुर शास्त्री जी, उनके जीवन के नैतिक मूल्य क्या थे और हमें इनके जीवन से क्या संदेश मिलता है। बहुत एक तरीके से आप इनके बारे में जानेंगे तो आपको गूज़बम्प आ जाएंगे। इतने अपने इरादों के पक्के ये इंसान थे और आज की डेट में आपको कोई देखने को ही नहीं मिलने वाला जिस तरीके के ये नेता रहे। खैर, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो अभी हाल ही में जैसे आपको पता है कि 2 अक्टूबर 2022 को भारत के दूसरे प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री जी की 118वीं जयंती मनाई गई। इन्होंने कहा था कि आज़ादी रक्षा, आज़ादी की जो रक्षा है वो केवल सैनिकों का काम नहीं है, पूरे देश को मजबूत होना होगा और हर एक नागरिक को अपना कर्तव्य निभाना होगा। लाल बहादुर शास्त्री जी के बारे में आपको बता दूं कि जब उनका जन्म 2 अक्टूबर 1904 को हुआ था, मुगल सराय में इनका जन्म हुआ था। 1964 से 1966 के दरमियान जो ये भारत के दूसरे प्रधानमंत्री रहे थे। इससे पहले उन्होंने 1961 से 1963 के बीच में गृह मंत्री का भी कार्यभार संभाला था। उन्होंने देश भर में जो दूध का उत्पादन बढ़ाने के लिए श्वेत क्रांति की शुरुआत भी की थी। उन्होंने अनाज का उत्पादन बढ़ाने के लिए हरित क्रांति का भी आह्वान किया था। इसके बाद पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश जैसे राज्यों में अनाज के उत्पादन में काफ़ी बढ़ोतरी भी हमें देखने को मिली थी। लाल बहादुर शास्त्री जी का वर्ष 1966 11 जनवरी को उज्बेकिस्तान स्थित ताशकंद में एक संदिग्ध स्थितियों में उनकी मौत हो गई थी। खैर, इसके ऊपर तो अभी भी बहुत ज़्यादा एक हम कह सकते हैं कि कंट्रोवर्सी है। तो यहाँ पर बोला जाता है कि इनकी मौत कैसे हुई, इसके पीछे बहुत सारी चीज़ें हमारे सामने निकल के भी आती हैं। अब शास्त्री जी के जीवन से हमें क्या संदेश मिलता है? देखिए, शास्त्री जी का जब जन्म हुआ था तो राम दुलारी देवी और शारदा प्रसाद श्रीवास्तव के घर हुआ था। हालांकि इनकी जो जाति थी ये जाति प्रथा के बहुत खिलाफ थे, इसलिए उन्होंने अपना उपनाम छोड़ दिया था। 1925 में वाराणसी के काशी विद्यापीठ से स्नातक की पढ़ाई पूरी करने के बाद उन्हें शास्त्री की उपाधि दी गई थी। शास्त्री का जो मतलब होता है वो विद्वान, एक ऐसे व्यक्ति को संदिग्ध करता है जो पवित्र शास्त्रों का ज्ञाता हो। इस प्रकार उन्होंने छोटी सी उम्र में बहुत बड़ा एक व्यापक दृष्टिकोण अपनाया था और अपनी जो एक कह सकते हैं कि एडवर्स सिचुएशन थी, यानी प्रतिकूल समय था, उस वक्त उन्होंने अपनी जिम्मेदारियां बहुत अच्छे से निभाई थी। वह देश के असंख्य जिम्मेदारी उठाने वाले सार्वजनिक जीवन जीने वाले दिग्गजों में से एक थे। अपनी एडवर्स सिचुएशन यानी विपरीत परिस्थितियों में भी उन्होंने खुद को जवाबदेह ठहराने के साथ एक सच्चे नेता के गुण का प्रदर्शन किया था।
ऐसा किससे पता चलता है? वो इतने कर्तव्यनिष्ठ थे कि जवाहरलाल नेहरू के मंत्रिमंडल में वे रेल मंत्री रहने के दौरान 1956 में तमिलनाडु के आरियालूर में एक ट्रेन दुर्घटना के बाद उन्होंने इस्तीफा दे दिया था। इससे पता चलता है कि वो कितने कर्तव्यनिष्ठ थे और कितने सच्चे नेता थे। इनके व्यक्ति व्यक्तित्व की नेहरू सहित सभी सराहना करते थे, जिन्हें वे अपना हीरो मानते थे। अब सार्वजनिक और निजी जीवन के बारे में अगर हम जानें कि देखिए 1965 में भारत और पाकिस्तान का जो युद्ध हुआ था, उस युद्ध के दौरान भारत में खाद्यान्न की बहुत भारी कमी आ गई थी। इस समय अमेरिका ने भी एक तरीके से अपना दोगलापन दिखाया था और उसने भी खाद्य आपूर्ति की कटौती कर दी थी। और यहाँ पर आप जानेंगे ना कि हमारे देश में जो हरित क्रांति आई थी वो इसी युद्ध के दौरान आई थी। हमें एहसास हुआ था कि हमें खाद्यान्न के ऊपर कितना आत्मनिर्भर होने की जरूरत है और उस वक्त हरित क्रांति चली थी, जिसके बाद पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश जैसे राज्यों ने अनाज के क्षेत्र में भारत को मतलब एक आत्मनिर्भर बना दिया। और जहां पर हम बाहर से एक मतलब इंपोर्ट किया करते थे, आज की डेट में हम एक्सपोर्ट करने पे आ गए। इस संकट का सामना करते हुए लाल बहादुर शास्त्री ने, जब उस वक्त 1965 की बात है, लाल बहादुर शास्त्री जी ने घोषणा की थी कि अगले कुछ दिनों के लिए वह अपने परिवार, पूरे परिवार के साथ एक शाम का यानी एक टाइम का यानी शाम का वो भोजन छोड़ देंगे। इससे पता चलता है कि वो केवल कहने के लिए नहीं, खुद अपने लिए, अपने ऊपर भी वो सब चीज़ें लागू करते थे। नैतिकता की बात करें तो ऐसा कहा जाता है कि उनके मतलब एक प्रधानमंत्री जब होते हैं तो उनके लिए आने जाने के लिए गाड़ी होती है, तो उनके लिए भी एक आधिकारिक गाड़ी थी, लेकिन उनके बेटे ने उस गाड़ी का यूज़ कर लिया अपने इस्तेमाल, मतलब पर्सनल यूज़ कर लिया। और जब ये बात लाल बहादुर शास्त्री जी को पता चली थी तो उन्होंने अपने ड्राइवर से पूछा कि ये गाड़ी कहाँ से कहाँ तक चली, कितनी दूरी चली है। और जितना उनका पता चला कि इतनी दूरी तक चली है तो उतना रुपया उन्होंने खुद अपनी जेब से देकर सरकारी खाते में वो पैसा जमा कराया था। तो ये मोरालिटी की शिक्षा हमें यहाँ से पता चलती है। साथ ही साथ एक बात जो मुझे पता चली कि 1965 के अंदर देखिए ये जो गाड़ी थी ये लाल बहादुर शास्त्री जी को पसंद आई थी, इन्होंने ये गाड़ी परचेज की थी। उस वक्त इसकी कीमत बारह हज़ार रुपये थी और लाल बहादुर शास्त्री जी के पास सात हज़ार रुपये थे। तो इन्होंने क्या किया, पाँच हज़ार रुपये का जो है वो लोन ले लिया था। ये बात थी। अब पाँच हज़ार रुपये का लोन जो है वो पंजाब नेशनल बैंक से लिया था और जब लोन इन्होंने लिया था तो इनका लोन जो है वो आधे घंटे के अंदर सैंक्शन कर दिया गया, मतलब मंजूरी दे दी गई। और उस वक्त लाल बहादुर शास्त्री जी ने पंजाब नेशनल बैंक को फटकार भी लगाई थी कि आप मेरे लिए इतना जल्दी कर रहे हो, आप आम आदमियों के लिए इतना जल्दी क्यों नहीं कर सकते हो, क्यों उनको इतना जल्दी लोन नहीं मिल सकता? भाई आप तो उनको लोन देते ही नहीं हो, और जहां पर मेरी बात है आपने मुझे पाँच हज़ार रुपये का जो लोन है वो सिर्फ और सिर्फ आधे घंटे में सैंक्शन कर दिया। तो यहाँ पर जब ये बातें हुई 1966 के अंदर, आपको पता है कि उनकी ताशकंद के अंदर जो संदिग्ध परिस्थितियों के अंदर जो वो एक्सपायर हो गए थे। तो उसके बाद जो ये लो, लोन है वो दे नहीं पाए थे, मतलब लोन चुका ही नहीं पाए थे। लोन जो है वो एक तरीके से ये यहाँ पर आ, उनकी जो पत्नी ललिता शास्त्री जी के द्वारा ये मतलब चुकाया गया था। अब काफ़ी सारे ये कहते हैं कि बैंक ने कहा था कि कोई ज़रूरत नहीं है, कई कहते हैं कि बैंक ने लेटर भी लिखा था और अपना लोन वापस मांगा था, ये सब चीज़ें। लेकिन एक्चुअल की बात यह कि लोन जो वो चुका दिया गया था। शास्त्री जी की जो पेंशन आती थी, पेंशन से जो था वो लोन चुकाया गया था। और लाल बहादुर शास्त्री जी की 118वीं जयंती के मौके पर उनके जो पोते हैं विभाकर शास्त्री जी, आ, उनके उन्होंने ट्विटर पर एक पुरानी कार की फोटो शेयर करते हुए लिखा था कि मेरे दादाजी ने बैंक से पाँच हज़ार रुपये लोन लेकर यह कार खरीदी थी। उनकी मौत के बाद उनकी पत्नी ललिता शास्त्री जी ने उनके पेंशन से पैसे से लोन की भरपाई की थी। विभाकर शास्त्री द्वारा शेयर तस्वीर अपने आप में शास्त्री जी की सादगी की एक अलग ही कहानी बयान करती है कि प्रधानमंत्री रहते हुए वह लोन लेकर कार खरीदी थी। कार के पैसे चुका नहीं पाने पर पेंशन के पैसों से उनका लोन चुकाया गया था। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं कि वो बाहर जाते थे अपने परिवार के साथ तो कभी भी सरकारी गाड़ी नहीं लेके जाते थे, वो सरकारी बस का यूज़ किया करते थे। वो कहते थे जो गाड़ी है वो प्रधानमंत्री की है, वो देश के प्रधानमंत्री की है, मेरी नहीं है, क्योंकि अभी मैं एक आम आदमी हूँ। मतलब यहाँ पर आप देखिए नैतिकता की आप जाने तो इनसे कितना कुछ सीखने को मिलता है। आज की डेट में आपको कोई भी ऐसा इंसान या फिर ऐसा नैतिक मूल्यों वाला आपको कोई नेता नहीं मिलेगा जिसकी हम दिल से कदर करें, ऐसा कुछ आपको मिलेगा नहीं यहाँ पर। तो ऐसे इंसान थे शास्त्री जी। अब लाल बहादुर शास्त्री जी की जो रेलेवेंट है आज की डेट में, भाई हम क्या सीखें? देखिए, भारतीयों को उनकी सादगी, उनकी विनम्रता, उनकी मानवतावाद, तपस्या, कड़ी मेहनत, समर्पण, राष्ट्रवाद, इन सब का अनुकरण करना चाहिए। 1964 में शास्त्री जी का पहला स्वतंत्र दिवस भाषण आज भी उतना ही प्रासंगिक है जितना कि उस समय था। उन्होंने कहा था कि चरित्र निर्माण और नैतिक शक्ति पर बहुत ज़्यादा जोर दिया था कि नैतिकता और चरित्र निर्माण इसको बढ़ाया जाए, इसका बहुत महत्व है। आज कर आज की डेट में आप जहां देखते हैं कि जो मूल्य हैं किसी की, अगर आप नैतिक मूल्यों की बात करते हैं, आप मोरालिटी की बात करते हैं, तो आप उसमें पतन ही देखते हैं। तो आज की डेट में बहुत ज़्यादा ज़रूरत है जो शास्त्री जी ने अपने भाषण में पहली बार ये बात बोली थी। तो उम्मीद करता हूँ कि एक छोटी सी वीडियो आपको शास्त्री के प्रधानमंत्री जो देश के दूसरे प्रधानमंत्री रहे लाल बहादुर शास्त्री जी के बारे में आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो आप ये मुझे कैसे बता सकते हैं कि वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके। पीडीएफ के लिए मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। कमेंट सेक्शन में भी लिख सकते हैं कि आपको क्या पसंद आया और आप अपनी ही कुछ चीज़ें जो आपको ज़्यादा पता है उनके बारे में आप शेयर कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thank you for watching this video.